नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Swastik Classes में। दोस्तों, पार्ट्स ऑफ स्पीच को हम लोग पढ़ रहे थे और इंग्लिश में दोस्तों या ग्रामर में कहें हम लोगों ने नाउन और प्रोनाउन को अच्छे तरीके से कवर कर लिया। पार्ट्स ऑफ स्पीच में आज नंबर है दोस्तों एडजेक्टिव का। एडजेक्टिव का आज दोस्तों नंबर है। एडजेक्टिव क्या चीज़ होता है इनके बारे में आइए जानकारी लेते हैं। और दोस्तों पढ़ो वही जो परीक्षा में पूछा जाए, तो इस सिद्धांत से हम लोग आगे बढ़ेंगे। और ये शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए स्पेशल है, चाहे आप UP TET, Supertet, C TET, REET कुछ भी एग्जाम देना चाहते हो। चलिए भाई, एडजेक्टिव क्या होता है आइए चर्चा करते हैं इस पे। दोस्तों एडजेक्टिव को हिंदी में बोलते हैं विशेषण। क्या बोलते हैं भैया? विशेषण बोलते हैं हिंदी में। और एडजेक्टिव का काम क्या है? तो विशेषण करता क्या था दोस्तों हिंदी में अगर आपने पढ़ा है तो ये संज्ञा यानी नाउन और प्रोनाउन यानी सर्वनाम के पहले लगकर उसकी कुछ ना कुछ विशेषता को बतलाता है। आइए इसके एग्जाम्पल को देखते हैं, या एग्जाम्पल को देखने से पहले आइए सबसे पहले डेफिनेशन की बात करते हैं। इसकी जो डेफिनेशन वो क्या है? An adjective is a word, an adjective is a word, ये ऐसा वर्ड है विच क्वालिफाइज, जो क्वालिफाई यानी विशेषता को बतलाता है किसके? अ नाउन, एक नाउन के या तो एक प्रोनाउन के। दोस्तों देखिए, जैसे सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं, Meena is a clever girl. Meena कैसी लड़की है? क्लेवर, चालाक लड़की है। तो ये गर्ल क्या है? नाउन है। गर्ल क्या है बच्चा? नाउन है। और नाउन में भी कैसा नाउन है ये? तो मैंने आप लोगों को बताया है नाउन के बारे में, ये कॉमन नाउन है। अगर आपने नाउन के बारे में नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वीडियो पे विजिट करो और नाउन फटाफट पढ़ लो। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, we live in a big house. घर कैसा है भैया? बड़ा घर है, तो हम बड़े से घर में रहते हैं। She is beautiful. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो गर्ल आपने पढ़ा वो क्या था? नाउन था। हाउस आपने पढ़ा, नाउन है। ब्यूटीफुल, कौन ब्यूटीफुल है भैया? तो सी, वह ब्यूटीफुल है, वह सुंदर है। तो वह क्या है? प्रोनाउन है। प्रोनाउन क्यों है? क्योंकि यह किसी भी नाउन की जगह पे आया। शी किसी भी लड़की का नाम थोड़ी ना होता है, उसका कोई ना कोई कोई ना कोई नाम होता है। तो नाम को अगर हम जानते नहीं तो हमने शी बोल दिया वहाँ पे, she is beautiful. तो शी क्या है? प्रोनाउन। तो वही हमने पढ़ा ना यहाँ पे कि नाउन या प्रोनाउन को जो क्वालिफाई करे, ठीक, उसको क्या बोलते हैं? एडजेक्टिव बोलते हैं। आगे देखिए अगला example, sugar is sweet. Sugar यानी चीनी कैसी? तो चीनी मीठी है। तो दोस्तों यहाँ तक हमने एडजेक्टिव के बारे में समझ लिया। आइए एक बार जल्दी से और समझ लेते हैं। दोस्तों देखिए, जब भी हम अपनी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ को देखते हैं, ठीक, अगर उसकी तुलना करते हैं किसी से भी, तो हम क्या कहते हैं? या तो वो चीज़ कोई भी वस्तु हो गई, या तो आपके लिए अच्छी होती है या तो वो ख़राब होती है, है ना। लेकिन अच्छी या ख़राब क्या होती है? कोई ना कोई नाउन या कोई ना कोई प्रोनाउन, है ना। नाउन को आप देखते हो, कहते हो नाउन में कुछ भी आता है, मतलब पांच काइंड मैंने नाउन के बारे में पढ़ाया, तो नाउन में आप कुछ भी देखते हो, आपको वो या तो अच्छी लगेगी या तो ख़राब लगेगी, ठीक। तो उसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे एडजेक्टिव के बारे में मैं आपको समझाना चाहता था कि अच्छा और ख़राब क्या है, ये विशेषता बताता है, ठीक, क्वालिटी को बताता है। तो आइए देख, देख, देखते हैं इसी क्रम में इसके काइंड के बारे में, काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के कितने काइंड हैं देखिए। सबसे पहला है भैया एडजेक्टिव्स ऑफ क्वालिटी।
दूसरा क्या है? एडजेक्टिव्स ऑफ क्वांटिटी। तीसरा क्या है? एडजेक्टिव ऑफ नंबर्स। दोस्तों यहाँ पे जो पहला वाला अपना है एडजेक्टिव्स ऑफ क्वालिटी, इसको डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव भी बोला जाता है और ये जो एडजेक्टिव्स ऑफ नंबर है इसको न्यूमेरल एडजेक्टिव भी कहते हैं। आइए चौथा प्रकार देखते हैं, डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। पांचवा प्रकार अपना क्या है भैया? तो इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव। और छठा क्या है? तो डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। दोस्तों इन छह प्रकार के बारे में हम लोग रीड करेंगे, अध्ययन करने वाले हैं, जो कि हमारी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो एक एक करके आइए समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं क्या adjective of quality. Adjective of quality को हिंदी में बोलते हैं क्या? गुणवाचक विशेषण। क्या बोलते हैं? गुणवाचक विशेषण। तो गुणवाचक विशेषण इसको बोला जाता है। अब देखिए एडजेक्टिव्स ऑफ क्वालिटी, जो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है ये क्या करता है? शोज द क्वालिटी, क्वालिटी को दर्शाता है ऑफ अ पर्सन और थिंग। किसी भी पर्सन, किसी भी व्यक्ति या वस्तु के क्वालिटी को जो दर्शाए उसको क्वालिटी ऑफ एडजेक्टिव कहा जाता है। ठीक, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कहा जाता है। एग्जाम्पल देखिए, Indian army has a brave soldiers. ठीक, कैसे सिपाही हैं भैया? तो ब्रेव, बहादुर हैं। तो बहादुर क्या है? सोल्जर्स की क्या है? बहादुरी, ये उनका गुण है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, आई लाइक ब्लू शर्ट्स। मुझे कैसे शर्ट्स पसंद हैं? ब्लू। तो शर्ट की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए? ब्लू होनी चाहिए। He is an honest man, वह ईमानदार व्यक्ति है। तो उस, उसके अंदर गुण क्या है? ईमानदारी का है। You can lift this light box, तुम इस हल्के बॉक्स को उठा सकते हो। तो बॉक्स कैसा है? हल्का है। आगे देखिए, the old temple has a large bell. यहाँ पे दे-, अ, देखिए दो आपको एडजेक्टिव मिलेंगे, टेम्पल और बेल। पहले तो हमको सबसे पहला काम क्या होना चाहिए कि नाउन सर्च करना चाहिए, नाउन। तो यहाँ पे नाउन ये, यहाँ पे नाउन ये, ठीक। अब देखिए टेम्पल कैसा? ओल्ड, और बेल कैसा? लार्ज। तो लार्ज और ओल्ड यहाँ पे दोस्तों क्या है? इसकी क्वालिटी को बता रहा है। अगला देखिए, she is beautiful, she is beautiful, तो वह कैसी है? उसका, उसकी क्वालिटी क्या है? सुंदरता। ठीक है, चलिए अब यहाँ तक आपने समझ लिया। तो आइए देखते हैं हम लोग इसके दूसरे काइंड को। दूसरा काइंड क्या था? एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। क्वांटिटी का मतलब होता है परिमाणवाचक। परिमाण, क्वांटिटी का मतलब परिमाण होता है, और एडजेक्टिव लगा तो आप बोल सकते हो परिमाणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण। तो ये क्या होता है? एडजेक्टिव्स विच टेल अस, ऐसे एडजेक्टिव जो हमको बताते हैं हाउ मेनी, हाउ मेनी, यहाँ पे दोस्तों ये आप लिख लीजिएगा हाउ मेनी और हाउ मच। हाउ मेनी या हाउ मच जो भी हमको बताते हैं एडजेक्टिव्स, उनको एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहा जाता है। देखिए जैसे आई हैव एनफ टाइम, मेरे पास कितना समय है? पर्याप्त समय। तो हाउ मच टाइम, पर्याप्त समय, एनफ। अगला देखिए, he has spent all money, he has spent all money, कितना धन उसने खर्च किया? तो ऑल, पूरा धन।
There was no medicine, ज़रा भी मेडिसिन नहीं था इन द बॉटल, बॉटल में, तो नो क्या हो जाएगा यहाँ पे, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी को शो कर रहा है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ नोट है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के बाद केवल एब्स्ट्रैक्ट या मटेरियल नाउन आता है। तो दोस्तों एब्स्ट्रैक्ट या मटेरियल नाउन क्या होता है, इसको पढ़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में विजिट करो, प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी अगर आप Supertet या टेट की तैयारी कर रहे हो तो। तीसरा दोस्तों काइंड है adjectives of number. Adjectives of number, adjective of number यानी कह सकते हैं हम लोग संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण। अब संख्यावाचक विशेषण क्या होता है दोस्तों, देखिए, an adjective that expresses the number, the number को जो व्यक्त करता है, एक्सप्रेस करता है, शो करता है ऑफ अ पर्सन और थिंग्स, किसी भी पर्सन या थिंग के, तो इट आंसर्स द क्वेश्चंस, यह प्रश्नों के उत्तर को किसमें देता है, हाउ मेनी, कितने में। दोस्तों इट हैज टू टाइप्स, इसके दो टाइप हैं, किसके, एडजेक्टिव ऑफ नंबर के। और मैंने यहाँ पे आपको एक चीज़ और बताया था, इसको न्यूमेरल एडजेक्टिव भी बोलते हैं। इट हैज टू टाइप्स, कौन कौन दो टाइप हैं, तो डेफिनेट और इनडेफिनेट। डेफिनेट न्यूमेरल एडजेक्टिव पहला हो गया और दूसरा क्या होता है, इनडेफिनेट न्यूमेरल एडजेक्टिव। ये दो क्या हैं, टाइप हैं किसके, एडजेक्टिव ऑफ नंबर के। अब दोस्तों डेफिनेट, अ, न्यूमेरल एडजेक्टिव जो होते, जो होते हैं इसके भी दो टाइप हैं, कौन कौन से हैं, एक होता है कार्डिनल, एक होता है कार्डिनल और एक होता है ऑर्डिनल। ऑर्डिनल कार्डिनल दोस्तों क्या होता है, कार्डिनल शो करता है संख्या सूचक, क्या करता है, संख्या सूचक होता है ये, जैसे one two three four etcetera. Ordinal क्या करता है, ये क्रम को शो करता है, क्रम को, ठीक, क्रम कैसा, जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड एटसेट्रा। तो ये डेफिनेट आर्टिकल होता है। और इनडेफिनेट में क्या आता है भैया, तो ऑल, नो, और क्या आता है, लिटल, फ्यू। तो ये ये सब दोस्तों किस में आएंगे, इनडेफिनेट, uh, न्यूमरल एडजेक्टिव में आएंगे। और कार्डिनल ऑर्डिनल यानी वन टू थ्री फोर ये कार्डिनल में और फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये ऑर्डिनल में आते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। My sister has two dolls, two dolls ये क्या कैसा है, तो ये कार्डिनल है। He has, he sorry, his first car was white, उसकी पहली कार कैसी थी, वाइट थी। एंड द सेकेंड वन, यहाँ पे फर्स्ट और यहाँ पे सेकंड लेना है, तो ये लोग डेफिनेट में आएंगे भैया जितने भी एडजेक्टिव हैं हमारे। अगला देखिए, cars are coming from all direction, तो ऑल कैसा है, इनडेफिनेट में आएगा न्यूमरल एडजेक्टिव में। और many people go for a walk in the morning, तो मेनी किस में आएगा, सॉरी, तो यहाँ पे मेनी किस में आ जाएगा, मेनी, तो मेनी आएगा अपना इनडेफिनेट में, ठीक। चलिए आइए अब अगला देखते हैं हम लोग, kind demonstrative adjective. Demonstrative adjective, तो डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव क्या होता है, तो adjective which are used to point out some person और thing are called demonstrative adjective. तो adjective which are used to point out, point out यानी सूचित करने के लिए सम पर्सन, कुछ पर्सन या व्यक्ति को।
दोस्तों डिमॉन्स्ट्रेटिव हमने प्रोनाउन भी पढ़ा है, अगर आपको याद हो तो प्रोनाउन वाले क्लास में। देखिए यहाँ पे क्या होता है, दिस दैट दीज those इसमें आते हैं। We have four demonstrative adjectives. कौन कौन से होते हैं भैया वो? तो होता है वो this, that, these and those. Mainly इन्हीं को हम इसके अंतर्गत पढ़ते हैं। दिस दोस्तों ये सिंगुलर है, इसका प्लूरल होता है दोज। दैट सिंगुलर है, इसका प्लूरल होता है दोज. दिस ये पास की चीजों को इंगित करने के लिए और दैट दूर की। इसी तरीके से ये दीज है पास के लिए और दोज क्या है दूर के लिए, लेकिन ये प्लूरल शो करेंगे। देखिए example, how long have you been living in this house, how long have you been living in this house. तो यहाँ पे दोस्तों दिस हाउस, इस घर में आप कब से रह रहे हो या कितने समय से रह रहे हो। Look at that man in green shirt, look at that man, तो यानी उस व्यक्ति को देखो, उस व्यक्ति को देखो जो कैसा शर्ट पहना है, ग्रीन। चलिए अगला example, these apples are sweet, these apple, ये एप्पल स्वीट हैं। आगे दोज टैक्सी ड्राइवर्स, वे taxi driver we hired last Sunday were. तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, दोज टैक्सी ड्राइवर्स, दोज यहाँ पे आया, हमको बस दीज दोज ये सब देखेंगे और बगल में हमको नाउन सर्च करना है, अगर मिल गया तो डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव वो हो जाएगा। चलिए देखिए पांचवा kind, interrogative adjective. Interrogative adjective क्या होता है दोस्तों? तो नाम से ही क्लियर है कि प्रश्न पूछने की बात यहाँ पे होती है। An adjective which is used before a noun, before a noun used होगा और ask a question, to ask a question, question पूछेगा। देखिए whose pen is this, pen क्या है, नाउन है और नाउन के पहले आ गया है हुज पेन, किसकी पेन है। Which way is the wind blowing, तो यहाँ पे विच क्या है और वे के पहले आ रहा है, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव हो गया। चलिए काइंड नंबर सिक्स देखते हैं क्या है। तो काइंड नंबर सिक्स देख लेते हैं, distributive adjective. Each, every, either and neither are called distributive adjective when they are followed by a noun. Each answer is correct, each answer is correct, distributive adjective. I know every student, I know every student, distributive adjective हो गया। नीदर आंसर्स इज करेक्ट, तो नीदर क्या है, ये डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है जब वो किसको फॉलो करे, नाउन को। You can write on either side of the paper. तो दोस्तों यहाँ तक आपने छह काइंड को अच्छी तरीके से रीड किया। अब दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो शिक्षक भर्ती की जो तैयारी होती है ये हम लोग कर रहे हैं और साथ ही साथ मैं आप लोगों के लिए एक एक दिन करके या जो भी वीडियोस मुझसे बन पा रहा है दोस्तों आप लोगों के हित के लिए मैं डेली बना रहा हूँ। और कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम हो दोस्तों तो आप कमेंट करके बेझिझक मुझसे पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। आप चेक कर सकते हो कमेंट में, सबके रिप्लाई मैं करता हूँ। जितने भी लोग, जितने भी स्टूडेंट, जितने भी बच्चे पूछते हैं, मैं सभी का जवाब देने के लिए तैयार रहता हूँ। और अपना क्लास है दोस्तों ये प्यारा सा, अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब कर लीजिए। शिक्षक भर्ती के लिए स्पेशल है, चाहे वो आपका Supertet हो, REET हो, यूपी टेट हो, सी टेट हो। अब एक बात और करें यहाँ पे दोस्तों, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए अगर वीडियो को आप लास्ट तक देख रहे हो। बस यही कहना चाहूँगा। वीडियो कैसा लगा है बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। Thank you so much. जय हिंद।